नमस्कार दोस्तों, Hindi Sadhan चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम सभी कक्षा दसवीं के गोधूलि पाठ का नाम है श्रम विभाजन और जाति प्रथा। इस पाठ का हम लोग objective question को करेंगे। तो चले हम शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है? आप ऑप्शन देखेंगे, चार ऑप्शन है। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, महात्मा गांधी, डॉक्टर संपूर्णानंद। दूसरा ऑप्शन इसका सही है। अगला प्रश्न देखेंगे, लेखक की दृष्टि में विडंबना की बात क्या है? जातिवाद के पोषकों की कमी नहीं है, जातिवाद के पोषक नग्न है, आर्थिक दृष्टि से जातिवाद उचित है, जातिवाद लोकतंत्र के विरुद्ध नहीं है। इसका तीसरा ऑप्शन सही है। अगले प्रश्न को देखेंगे, लेखक की दृष्टि में आदर्श समाज कैसा होना चाहिए? जिसमें स्वतंत्रता, समता और भ्रातृत्व का भाव हो, जिसमें सभी धनी हो, जिसमें सभी पढ़े लिखे हो, जिसमें सभी स्वस्थ हो। इसका पहला ऑप्शन सही है, जिसमें स्वतंत्रता, समता और भ्रातृत्व का भाव हो। अगला प्रश्न देखेंगे, लेखक बेरोजगारी का प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण किसे मानते हैं? अशिक्षा को, उद्योग धंधों की कमी को, जाति प्रथा को, जनसंख्या को। इसका तीसरा ऑप्शन सही है, लेखक जाति प्रथा को क्या मानते हैं? बेरोजगारी का प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण मानते हैं। अगला प्रश्न है, डॉक्टर अंबेडकर की दृष्टि में भाईचारे का वास्तविक रूप कैसा होता है? दूध और शक्कर के मिश्रण की तरह, दूध और पानी के मिश्रण की तरह, तिल और गुड़ के मिश्रण की तरह, पानी और नमक के मिश्रण की तरह। दूसरा ऑप्शन सही है, दूध और पानी के मिश्रण की तरह। अगला प्रश्न है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ था? चौदह अप्रैल अठारह सौ अट्ठासी, चौदह अप्रैल अठारह सौ नवासी, चौदह अप्रैल अठारह सौ नब्बे, चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे। चौथा ऑप्शन इसका सही है, चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को भीमराव अंबेडकर का जन्म हुआ था। अगला प्रश्न है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन है महू मध्य प्रदेश, दानकुनी पश्चिम बंगाल, डुमराव बिहार, गोरखपुर उत्तर प्रदेश। तो पहला ऑप्शन इसका सही है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म महू मध्य प्रदेश में हुआ था। अगला प्रश्न है, डॉक्टर अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया? उज्ज्वल भारत, उड़ता भारत, बहिष्कृत भारत, पुरस्कृत भारत। इसका तीसरा ऑप्शन सही है, बहिष्कृत भारत। भारतीय संविधान के निर्माता के रूप में हम किन्हें जानते हैं? ऑप्शन देखेंगे, महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, भीमराव अंबेडकर, सुभाष चंद्र बोस। इसका तीसरा ऑप्शन सही है, भीमराव अंबेडकर। अगला प्रश्न है, डॉक्टर अंबेडकर का वाङ्मय हिंदी के कितने खंडों में प्रकाशित हो चुकी है? पंद्रह खंडों में, सत्रह खंडों में, उन्नीस खंडों में, इक्कीस खंडों में। इसका चौथा ऑप्शन सही है, इक्कीस खंडों में। अगला प्रश्न है, आधुनिक सभ्य समाज कार्यकुशलता के लिए किसे आवश्यक मानता है? श्रम विभाजन को, धन विभाजन को, जन विभाजन को या जाति विभाजन को? पहला ऑप्शन इसका सही है, श्रम विभाजन को। अगले प्रश्न को देखेंगे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पिता का क्या नाम था? रामदेव सकपाल, रामजी सकपाल, रामकिशन सकपाल, राधे राम सकपाल। ऑप्शन दूसरा सही है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पिता का नाम रामजी सकपाल था। अगला प्रश्न को देखेंगे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की माता का क्या नाम था? रानीबाई, कुंतीबाई, शीलाबाई, भीमाबाई। चौथा ऑप्शन सही है, भीमाबाई। डॉक्टर अंबेडकर ने पीएचडी की उपाधि कब धारण की? 1920 ईस्वी में, 1918 ईस्वी में, 1916 ईस्वी में, 1914 ईस्वी में। तीसरा ऑप्शन सही है, 1916 ईस्वी में। The caste in India where mechanism इस इनकी रचना है। ये किनकी रचना है? भीमराव अंबेडकर, राम मनोहर लोहिया, महात्मा गांधी या सुखदेव। तो हम सभी अभी भीमराव अंबेडकर के चैप्टर को पढ़ रहे हैं और आप सभी को भी ये पता है, the caste in India where mechanism ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की रचना है। अगला प्रश्न है, आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा डैश है। इस खाली स्थान में हम क्या भरेंगे? ऑप्शन को आप सभी देखेंगे। लाभदायक है, हानिकारक है, अनुकूल, अनुकूलता है या इनमें सभी है। ऑप्शन बी सही है, हानिकारक है। अगला प्रश्न को देखेंगे, खाली स्थान पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण करती है। ऑप्शन देखेंगे, श्रम विभाजन, जाति प्रथा, प्रत्यक्ष, लोकतंत्र। दूसरा ऑप्शन सही है, जाति प्रथा पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण करती है। अगले प्रश्न को देखेंगे, जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक खाली स्थान कारण बनी है। ऑप्शन देखेंगे, प्रत्यक्ष, प्रमुख, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन तीसरा सही है, ए और बी दोनों प्रत्यक्ष और प्रमुख कारण बनी है। जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी के प्रत्यक्ष और प्रमुख कारण बनी है। अगले प्रश्न है, मूकनायक क्या है? अखबार, पत्रिका, पुस्तक या कहानी संग्रह। ऑप्शन देखेंगे, ये मूकनायक पत्रिका है। अगला प्रश्न है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की मृत्यु कब और कहाँ हुई? उत्तर है उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी दिल्ली, उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी मध्य प्रदेश, उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी वाराणसी, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी बिहार। ऑप्शन को देखेंगे, पहला ऑप्शन सही है, उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी दिल्ली में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।